हेलो दोस्तों और welcome back to iDaksh. मुझे बहुत सारे इंस्टाग्राम पे डीएम्स आए थे कि अगर आईफोन 11 का प्रोडक्शन इंडिया में चालू हो गया है तो क्या उसके प्राइसेस में डिफरेंस आएगा और अगर कितना डिफरेंस आएगा, और अभी जो नए आईफोन 11 के मेड इन इंडिया वाले बॉक्सेस शिप हुए हैं उनमें प्राइसेस चेंज क्यों नहीं हुआ, तो फिर ये और कब से चेंज होगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चलिए इस वीडियो में आगे बढ़। अब जैसे कि लेटेस्ट न्यूज़ आई थी इंडिया में कि आईफोन 11 का प्रोडक्शन इंडिया में चालू हो चुका है, और जब ये न्यूज़ आई उसके कुछ एक हफ्ते बाद ही हमें इसके इंडिया मेड यूनिट स्टोर्स में देखने को मिले। और इसका मतलब जब जब इन्होंने प्रोडक्शन चालू किया था तब हमें कस्टमर्स को इन्फॉर्म नहीं किया और इन्होंने सीक्रेटली प्रोडक्शन चालू कर दिया, और अभी इसके सारे मॉडल्स हमें स्टोर्स में भी देखने को मिले हैं। और अभी जो मेन इसका है कि इसकी प्राइस में क्या चेंज आया, तो मैंने खुद जाके मेरे पास वाले Apple स्टोर में या मेपल स्टोर में खुद जाके मैंने देखा है कि आईफोन 11 का प्राइस जो कि जो चाइना मेड आईफोन्स है और इंडिया मेड आईफोन्स है उन दोनों का प्राइसिंग अभी सेम है। अब वो क्यों है, जैसे कि अभी फॉर एग्जांपल अगर ये लोग अभी नए जो आईफोन्स इंडिया में अभी लॉन्च कर रहे हैं, अगर ये लोग उसके प्राइसिंग कम कर देते तो जो कस्टमर्स होते वो तो ज़्यादा इंडिया मेड आईफोन्स की डिमांड करते, और फिर जो बाकी का जो स्टॉक इंडिया में पड़ा है जो फिर चाइना मेड आईफोन्स है उनका स्टॉक ख़राब हो जाता, कस्टमर्स उन्हें बाय नहीं करते। तो अभी क्या किया है, अभी इन्होंने ये वाले मॉडल्स भी सेम ही प्राइस पे निकाले हैं। तो इससे क्या होगा कि अभी जो अगर कस्टमर को कोई भी मॉडल मिलता है तो फिर वो वो बाई कर लेगा। फिर अब ऐसा मुझे लगने में आया, ये तो मेरा एक्सपीरियंस है जो मेरे जितना रिसर्च और उसके हिसाब से, कि इसका प्राइस जब ओवरऑल आईफोन के कम होंगे प्राइस आईफोन 11 के, तब इसका ओवरऑल प्राइस कम होगा। और जो इंडिया में चाइना मेड आईफोन्स के जो स्टॉक पड़ा है वो जब पूरी तरीके से क्लियर होगा और जब इंडिया में 100% मेड इन इंडिया आईफोन्स का मॉडल आ जाएगा तब शायद इसके प्राइसेस कम हो सकते हैं। बात करते हैं इसकी प्राइस के बारे में। तो जब आईफोन इनिशियली 11 इंडिया में लॉन्च हुआ था तब इसका प्राइस था 64,900, क्योंकि तब आईफोन्स पे जीएसटी 12% था। अभी इस पे जीएसटी बढ़ के 18% हो गया है, इस वजह से इसका प्राइस अप हो गया है 68,300। तो ये कैलकुलेशन कैसा है वो मैं आपको इसमें बताता हूँ। जैसे कि यूएस में आईफोन लॉन्च हुए थे 649 डॉलर्स के, अब इंटू आप एक डॉलर अगर उसको 73 रुपीस भी करते हो तो फिर वो 47,377 आता है, प्लस उस पर आप 22% इंपोर्ट ड्यूटीज पकड़ लो, प्लस उस पर आप 18% जीएसटी पकड़ लो, तो टोटल आंसर आता है 68,203। तो करीब करीब ये 68,300 का इंडिया में इसका यूनिट पड़ा था। अब इंडिया में अगर इसका मैन्युफैक्चरिंग चालू हुआ है तो फिर इसका प्राइस में कितना डिफरेंस आ, आ सकता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब इंडिया में इसका प्रोडक्शन चालू हुआ है तो उस पर इंपोर्ट ड्यूटीज बचेगी और प्राइस में कितना इफेक्ट आएगा वो भी मैं आपको बताता हूँ। अभी जैसे आप अगर आपको कोई भी डाउट्स हो Apple प्रोडक्ट्स के रिलेटेड, आप वो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या तो मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो idaksh786 पे, मैं आपके हर एक सवाल का जवाब दूंगा। अब और अब वेट करते हैं कि अब इसके जो नए प्राइसेस आने वाले हैं उनमें क्या चेंज आता है, Apple क्या चेंज करता है। तो इस वीडियो में मैं उसके बारे में भी एक वीडियो बनाऊंगा। तो अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को शेयर करो ताकि मैं और आपके लिए ऐसे नई वीडियोस और न्यूज़ लाता रहूं।